असलालेकुम एविवन वेलकुम बेक टू मैज चैनल आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि मैं अपनी कैट को कैट फूट के अलावा और क्या देती हूं खाने में जैसे कि आप लोगोंने बहुत बार सुना होगा कि कैट को फूट में चिकन देनी चाहिए लेकिन चिकन हमें कैसे देना है यहां पर मैंने चिकन और कलेजी दोनों ली है इन्हें अच्छे से वाश कर लिया है लगबग तीन से चार पानी से अब इसे मैं एक डेक्ची में डाल क इसे डूबने जैटना पानी डालूँगी और इसे अच्छे से बॉइल कर लोगी चिकन हमें कभी भी कैटस को कच्छा नहीं देना चाहिए इसे अच्छे बॉयल कर ले आप चाहे तो इसे कुकर में भी बॉयल कर सकते हैं जिससे आपका गैस और टाइम दोनों की बच्चत होगी लेकिन मैं आप लगों को दिखाने के लिए यहाँ पर डेक्षी में बॉयल कर रही हूं इसे अच्छे से बॉयल कर ले लगबग 10 मिनट में ये बॉयल ह जाएगा फाइव मिनट्स ते इसे ठंडा होने के लिए एंड देन आप इसे प्लेट में निकाल ले जब आप देखोगे कि ये अच्छे से मैश हो सकता है तभी आप गैस बन करें और अगर आप कुकर में बॉयल करोगे तो दो सीटी में ये काफी अच्छे से गल जाता है अब इस तरीके से आप इसे मैश कर ले सारा चिकन और कलेजी भी आपको मैश करके देनी है ताकि वो इजी खा सके और जो भी हड़ी वगेरा चिकन में होगी उसे आप निकाल ले अगर आपकी कैट हड़ी वगेरा खाती है जैसे आप नॉर्मली देते हो हमेशा तो आप दे कर फिर आप उन्हें खाने के लिए दे मेरे पास यहां दो कैट्स है तो मैं इन्हें दो बावल में मैं निकाल लूँगी और ऑस्ट्रोपेट जो मैंने आप लगों को लास वीडियो में भी बताया था कि मैं अपनी कैट्स को यह देती हूं तो लगबग मैं थोड़ी थोड़ यहां पर मेरे पास एक मेल कैट है जिसे मैंने अकसर जादा तर टाइम अब मैं इसे पिजरे में रखती हूं क्योंके मेरी फिमेल कैट प्रेग्नेंट है और यह है मेरी फिमेल कैट सो गाइस अगर आपके लिए वीडियो थोड़ी भी हलफुल है तो मेक शूर इस वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं फर्स टाइम देख रहे हैं तो रैड बेटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो बैल नोटिफिकेशन अन करना बिलकुल न भूले इसके अनवा मेरे दो और चैनल है फर्स है इंडि स्टर्शन बिलकुल न भूले इसके अन।